सबी सराब की विशिय में जानता हूँ और चाहे चर्चा हो या ना हो जहां जाता हूँ, दो मिनट इसके बोलता हूँ सराब पीने से हम गरीब नहीं है इसका कोई आखड़ा नहीं है कोई अध्येन नहीं है, कोई रिसर्च पेपर नहीं है हमारे सोसकों ने एक बना दिया जैसे किसी ये भाई ने कहा था ध्यान बटाने के लिए और हम चिलाते हैं कि ये सराव है, सराव है, सराव लीबर कराब करती है स्वास्थ कराब होता है सराव में एंटी अक्सिडेंट होता है थाड के लिए वो थादेवंद भी होती है रेडवाइन, दोनों चीज़े हैं लेकिन जहां हमारा इंडिकेशन है सराब पीने से गरीब हो गया पूरी धिवलग देश अमेरिका, एंगले, जापान, फ्रांच, जर्मणी, रसिया अपने देश की 90 प्रशत अंगूर जो पैदा होता है, उसकी सराब बना के पीते हैं और जस्म सराब की बोतले खुल देखते हैं, अंग्रेजी पिक्चरों में आपने देखा अगर सराब का रिलेशन उंकी गरीबी से होता तो आज चन्बापना को उस्ते अगर सराब पीने का रिलेशन गरीबी से होता तो फाइव इस्टार होटलों में हमारे देश में मैंगी अंग्रेजी सराब पीने वाले लोग गरीब होते कारों से ना चलते, मौट बस्ती ना करते बड़े-बड़े पग और कलम ना होते जहां पर मैंगी दारू और सराब पिलाई जाती है हमारे गरीब लोग जो रिक्सा चलाते हैं अगर दारू का पाउज पी लेते हैं सराब की गिनारे पढ़े रहते हैं तो उनसे हे भावना परिदा की जाती है सारी समस्याओं की जड़ सराब है यह आपका ध्यान आकरत उधर खुमाने के लिए होता है जिससे आप अपनी राई देख चेतना को जागरिद ना कर सके उन पॉलिसी उन नीतियों की बात के बारे में ना सोचें जो सोसकों ने बना कर रखा है जिसकी वज़ा से वो एक दिन करने के लिए 10,000 रुपे तंखा पाते हैं 10,000 रुपे की कमाई करते हैं 50,000 रुपे की टेक्स चोरी करते हैं और वही काम यह उससे मिलता दिता काम करने के लिए हमारे समाज के लोगों को किवाद 200 रुपे देते हैं 200 रुपे वाला अगर 50 रुपे की दारु पीता है तो उसको हम गरीब कहते हैं सारा दोस्ट दारू पर मिड़ देते हैं और दस जार रूपे पर टर्खाप पाने वाला दो हजार की फाइव इस्टार में दारू पीता है आठ जार उसको बज़ जाती है उन नीतियों पर हम धान नहीं देते हैं और उसको सामान से भी देखते हैं दारू का आपकी गरीबी से कोई रिलेशन नहीं है इस बात को गाट बहन लीजिए कि इसलिए उचा आजाता है कि हम सराप पीते हैं दारू पीते हैं इसलिए हम गरीब हैं जे से हम कुन की नीटियों पर अमुली मना उता सके